Assalamu alaikum students, I hope you will be fine with great and good health. Subject Science, Class 7, Human Organ System, presented by Amina Mehmood. Today the topic of under discussion is that cell. बच्चों ये ना आपका प्रीवियस लेक्चर है, मतलब कि आपने प्रीवियस क्लासेस में सेल के बारे में पढ़ा है, ठीक है। क्लास सिक्स में आपने सेल के बारे में पढ़ा होगा कि सेल क्या होता है। सेल जो है वो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, ठीक है ना। सेल जो है वो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं। सारे जो ह्यूमन बींग्स हैं, यानी आप कह लें कि लिविंग थिंग्स जो हैं वो किससे मिलकर बने होते हैं, सेल से। सारे लिविंग थिंग्स जो हैं वो सेल से मिलकर बने होते हैं, बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, ठीक है, ऑल लिविंग थिंग्स का। देखें अगर आप हर चीज़ की कोई बेस होती है, तो अगर कोई चीज़ हमने, यानी कि अगर हमने कोई बिल्डिंग बनानी है, उसकी बेस है, उसकी पहले बेस बनाएंगे तब भी वो बिल्डिंग जो है वो पूरी तैयार होगी ना। इस तरह जो ह्यूमन बींग्स हैं, यानी कि या फिर animals, human beings, all living things, उनकी जो, जो है वो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं वो क्या हैं, सेल हैं। सेल से मिलकर ही ऑल लिविंग थिंग्स बनते हैं। अब लिविंग थिंग्स कौन से होते हैं, आप लिविंग थिंग्स कह लें कि लिविंग थिंग्स वो होते हैं जो मूव भी करें और जो है वो ग्रो भी करें, ठीक है ना। All living things is made up of cell, तो ये सेल से मिलकर बने होते हैं। ये आपकी प्रीवियस जो है वो क्लास का टॉपिक है, मैं थोड़ा सा इसको रिवाइज़ कर रही हूँ, ठीक है बच्चों। क्या सेल क्या होते हैं, सारे जो ऑल लिविंग थिंग्स हैं उनके बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं सेल, ठीक है। सेल जो है वो उसमें फिर सेल में आगे मल्टी सेलुलर आ जाता है, यूनिसेलुलर आ जाता है। यूनिसेलुलर में ऑर्गेनिज्म वो होते हैं, unicellular organism composed of one cell, ठीक है, जिसमें जो है वो पैरामीशियम, अमीबा वगैरह आ जाता है, ठीक है। और अगर हम मल्टी सेलुलर की बात करें तो उसमें जो है वो dog, cat, multi cellular organism are composed of more than one cell, ठीक है, एक से ज़्यादा सेल्स पर मुश्तमिल हो जो कंटेन करें वो ऑर्गेनिज्म, ठीक है, वो होते हैं मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। उसमें कैट, डॉग, ह्यूमन बींग्स, ठीक है, तो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं और यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट है हमारे पास कि ये जो आ, हम कह लें कि एनिमल सेल हैं। अब एनिमल सेल भी होता है और प्लांट सेल भी। एनिमल सेल में कोई सेल वॉल जो है वो प्रेजेंट नहीं होती, ठीक है, कि एनिमल सेल है उसमें कोई भी सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होती, there is no cell wall, ठीक है। Cell membrane is the outermost layer of the cell. इसमें जो सेल मेम्ब्रेन है वो आउटर मोस्ट लेयर होती है सेल की। एक होता है बच्चों एनिमल सेल और एक होता है प्लांट सेल। एनिमल सेल और प्लांट सेल में थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है। अगर हम देखें कि एनिमल सेल यानी ह्यूमन बींग्स में भी वही सेल होते हैं ना जो एनिमल सेल कह लें आप, ठीक है। प्लांट सेल में और होते हैं, ठीक है, प्लांट सेल में कुछ और चीज़ें हैं, एनिमल सेल में कुछ और हैं, तो इस तरह ये डिफरेंस है। तो मैं ना इसको आपको बता रही हूँ, आपने अपनी प्रीवियस क्लास में ये डिफरेंस पढ़ा है बेटा। अब है न्यूक्लियस is the centre, इसमें न्यूक्लियस जो है वो सेंटर में होता है, ठीक है। इसमें वैक्यूल जो है वो स्मॉल होता है, इसमें क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट नहीं होता क्योंकि एनिमल सेल ने कौन सा फोटोसिंथेसिस करनी होती है जिसकी वजह से वो क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट हो, तो इनमें ये चीज़ें जो है वो एनिमल सेल में प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास Plant cell plant cell outer layer of the cell wall ठीक है? Outer layer is called cell wall ठीक है? प्लांट सेल की जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर होती है, वो सेल वॉल होती है, जो उसके जो है वो फिर अंदर की तरफ़ होती है, यानी कि सेकंड आप कह लें तो वो सेल मेम्ब्रेन होती है। लेकिन प्लांट सेल और एनिमल सेल एनिमल सेल में बच्चों एक डिफरेंस है कि जो प्लांट सेल है ना, उसमें सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन दोनों होती है, लेकिन जो एनिमल सेल है, उसमें सिर्फ़ सेल मेम्ब्रेन होती है, उसमें सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होती, ठीक है? नेक्स्ट है cell membrane is inside the cell wall cell wall के अंदर होती है सेल मेम्ब्रेन उसके बाद है न्यूक्लियस जो है वो एक साइड पर होता है ड्यू टू लार्ज वैक्यूल ठीक है? इसमें जो वैक्यूल होता है वो बिगर होता है। वैक्यूल में क्या होता है? बहुत सारी जो सेल के सारे जो है सब्सटेंस कह लें, सारा मटीरियल जो है वो सारा इधर स्टोर होता है, इसलिए ये वैक्यूल क्या होता है? बड़ा होता है। वैक्यूल के बड़ा होने की वजह से जो सेल का न्यूक्लियस है वो एक साइड पर रहता है, ठीक है? क्लोरोप्लास्ट इसमें जो है वो प्रेजेंट होते हैं। क्लोरोप्लास्ट क्या होते हैं? जो कि फोटोसिंथेसिस करते हैं, ठीक है ना? फोटोसिंथेसिस करने में हेल्प आउट करते हैं, इनमें ग्रीन पिगमेंट होता है इस वजह से। नेक्स्ट है हमारे पास, ये देखें, ये जो है वो आप कह लें न्यूक्लियस है, ये इसका न्यूक्लियस है, ये एनिमल सेल है, ये प्लांट सेल है, ये देखें प्लांट सेल और ये एनिमल सेल। ये फर्स्ट जो है उसने कहा है ये क्या है? न्यूक्लियस है। हमारी जो बॉडी है उसका सारा काम, उसका सारा जो है वो प्रोसेस हमारी बॉडी में जो कुछ हो रहा होता है वो न्यूक्लियस में जो डीएनए है उसमें होता है, ठीक है ना। क्रोमोसोम्स, जीन्स, आप नेक्स्ट क्लासेस में इसके बारे में पढ़ेंगे। फिर ये देखें, ये पिंकिश सा, ये सारा पिंकिश सा, ये भी इधर भी, ये क्या है? साइटोप्लाज्म। नेक्स्ट आप देखें, ये जो ग्रीन वाली है ना, ग्रीन वाली, ये बाहर की, ये सेल वॉल है। फिर जो अंदर है ना, अंदर वाली साइड पे, ये देखिए अंदर वाली साइड पे मैं बना, ये देखिए यहाँ ये जो है वो सेल मेम्ब्रेन है, जो ये देखिए ये सेल मेम्ब्रेन है, ये वाली, ये सेल मेम्ब्रेन है, ये एनिमल सेल में है, ये भी एनिमल जो है प्लांट सेल में भी होती है, लेकिन प्लांट सेल में सेल वॉल होती है, लेकिन आपको यहाँ पर कोई सेल वॉल जो है वो नज़र आ रही है नहीं, सिर्फ सेल मेम्ब्रेन ही प्रेजेंट है। नेक्स्ट फिर ये देखें ये क्लोरोप्लास्ट है, ये वैक्यूल है, यहाँ पर जो है वो सब्सटेंस स्टोर हो जाते हैं। ये देखें ये माइटोकॉन्ड्रिया है, ठीक है, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, जो न्यूक्लियस की बाहर वाली मेम्ब्रेन है उसको हम कहते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो बच्चों आप लोगों ने इसको देखना है एक दफ़ा, क्योंकि पिछली क्लास में भी आपने, प्रीवियस क्लास में आपने इसको देख चुके हैं, मैं आपको सिर्फ रिवाइज़ करवा रही हूँ, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट है हमारे पास अल्सर क्या होता है, ये भी एक डिज़ीज़ है, ये तो आपकी इसी क्लास के कि अल्सर क्या होता है। अगर एंजाइम और एसिड जो है वो जब एंजाइम और एसिड एंजाइम और एसिड जो है वो ईट मतलब कि खाना शुरू कर दे जो स्टमक की वॉल्स हैं उनको, तो उसके नतीजे में जो है वो स्टमक अल्सर हो जाता है, स्टमक में ज़ख़म हो जाते हैं, ठीक है, क्योंकि एंजाइम और एसिड बहुत ज़्यादा एसिड, आपको पता है कि आपके आपको पता है कि एसिड जो है वो किसी चीज़ पर पड़े तो उसको बर्न कर देता है, जला देता है, ठीक है ना। लेकिन हमारी जो है वो स्टमक में भी एसिड होता है, क्लोरो एच सी एल, ठीक है, एच सी एल एसिड होता है हमारी भी बॉडी में, और लेकिन वो इतने उसकी इतनी एसिडिटी नहीं होती, ठीक है, उसकी इतनी जो है वो आप कह लें इन अदर वर्ड्स पीएच नहीं होती उसकी, जिसकी वजह से वो जो है इतना हार्मफुल नहीं होता हमारे जो है स्टमक के लिए। वो जो हमारे स्टमक में जर्म्स होते हैं उसको किल कर देता है, ठीक है ना। तो अब ये जो एंजाइम है, एंजाइम और एसिड जब मिलकर जो है वो ईट करना शुरू करते हैं स्टमक की वॉल्स को, यानी स्टमक की दीवार को, इसके नतीजे में स्टमक में अल्सर जो है वो बन जाता है। अल्सर यानी कि ज़ख़म बन जाते हैं आप स्टमक की जो दीवार है, वॉल्स है उसमें, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा पेन होती है। अब वो कहते हैं इसका इलाज ये है कि आप मेडिसिन से भी इसका हो जाता है, लेकिन आप जो है वो अवॉइड करें मत स्पाइसी फूड, मत स्पाइसी फूड ना खाएं, ठीक है, जिसकी वजह से आप इसको जो है वो क्योर कर सकते हैं। ये देखें, ये स्टमक अल्सर स्टमक है, ये नॉर्मल है, हेल्दी स्टमक है, ठीक है, ये अल्सर है, ठीक है। फिर वो जो है वो इंटेस्टाइन जो है वो आगे जो है वो स्टमक आगे इंटेस्टाइन की तरफ जाता है ना, तो जिसकी वजह से ये अल्सर जो है वो इंटेस्टाइन में भी आ सकता है। तो ये देखें ज़ख़म बन गए हैं, ये ये due to enzyme and acid, ठीक है, एंजाइम जो एसिड जो है वो जब मिलकर स्टमक की वॉल्स है उसको जो है वो ईट करना शुरू करते हैं, तब ये जो है वो ज़ख़म बनना शुरू हो जाते हैं। इसको हम कहते हैं ये क्या है, अल्सर है, ठीक है बच्चों। I hope आपको ये जो है वो समझ आई होगी। आप इसको देखें, समझें, और अगर नहीं आपको कुछ समझ आया तो आप मुझसे पूछें। ये आपका प्रीवियस जो है वो क्लास का था तो मैंने थोड़ा सा रिवाइज़ किया है, ठीक है, अपनी बुक से भी इसको देखें। ओके, अल्लाह हाफिज़।